हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप सब नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें और मेरे चैनल को पे बने रहिए और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो शेयर करिए और मेरे चैनल पे बने रहिए। और मैं बता रही हूँ आज की वीडियो गोंद के laddu. तो गोंद के laddu कैसे बनते हैं? अब गोंद जो है कि हमारी हड्डियों को मजबूत, गोंद के laddu हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं। जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, हड्डियों का दर्द, सारी चीज़ों में फ़ायदा करता है हमें गोंद का laddu. तो देखिए आज हम गोंद के laddu बनाने जा रहे हैं। तो गोंद सबसे पहले हमें कढ़ाई में घी डाल के गोंद को तलना है। ये देखिए इस तरीके से तलना है। ये फूल गया, फूल के बड़ा हो गया। ये देखिए बहुत सारा हो गया, फूल गया है ये। अच्छे से दोनों तरफ अलट पलट करके अच्छे से हमें तलना है। और ये अब तल के तला गया गोंद, ये निकालना है हमें। और निकालने के बाद फिर हमें चूरा करना है, बारीक चूरा करना है हमें इसके लिए, गोंद के laddu के लिए। और ये चूरा करके हमने ये अच्छा बारीक चूरा कर लिया और ये हमने थाली में निकाल लिया है चूरा करके। और फिर उसके बाद हमने गोंद चूरा करके थाली में निकालने के बाद हमने बादाम तली, बादाम तल के और काजू भी तले, काजू बादाम को तल के और हमने कूट लिया है काजू। और उसके बाद फिर हमने नारियल का एक गोला लिया है, नारियल का गोला हमने बारीक किसनी से किस लिया है। उसके बाद हमने शुगर पाउडर लिया, आप चाहें तो शुगर पाउडर बाज़ार का भी ले सकते हैं, हमने तो घर पे पीसा हुआ है मिक्सी में। और मनुक्के लिए हैं और उस मनुक्के लिए और हमने ये लिया है मेथी दाना पाउडर लिया है। मेथी दाना पाउडर ज़्यादा नहीं लेना है हमें, ज़्यादा लेंगे तो कड़वा लगेंगे, तो मात्रा के हिसाब से ही लेना है। और इलायची पाउडर लिया है और खसखस ली है। अब देखिए इधर, और मूंग का आटा लिया हुआ है, बाज़ार का हैगा, ये पैकेट वाला आटा है, देखिए आप पैकेट का आटा लिया। और उसके बाद हमें ये घी लिया कढ़ाई में, घी पिघल गया है। घी पिघलने के बाद हमें आटा डाल के सेकना है। ये ये सिका गया है।
ये देखिए, ये सिका गया, अब सिका गया है। इसमें अब हमें शुगर डालनी है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद, थोड़ा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हमें फिर शुगर पाउडर डालनी है। शुगर पाउडर डालने के बाद हमें मिलाना है। ये देखिए, अच्छे से मिलाना है और मिला लिया ये हमने। मिलाने के बाद हमें ये सारे जितने भी ड्राई फ्रूट है ये सब डालना है हमें। काजू, बादाम, पिसा हुआ बारीक चूरा करा हुआ गोंद, मनुक्के खोपरे का बूरा बारीक करा हुआ, खसखस, इलायची पाउडर, मेथी दाना पाउडर, ये सारे ड्राई फ्रूट हमें, सारी चीज़ें, सारी सामग्री हमें डालनी है इसमें और डालकर हमें अच्छे से मिलाना है। ये देखिए, दोनों हाथों से अच्छे से मिलाना है, ऊपर नीचे करके, और ये अच्छे से मिल गया है। अब मिल मिलाने के बाद हमें ये दोनों हाथों से देखिए laddu बनाना है। ये फिंगर की मदद से हमें laddu बनाना है। ये देखिए, इस तरीके से ये बन गया laddu. देखिए जी, ये laddu बहुत खाने में बहुत अच्छे लगते हैं और ताकत भी देते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। आप आप अगर आप बनाएंगे ना ये laddu मेरी तरीके से आप बनाइए laddu तो अच्छे बनेंगे और आप बहुत अच्छे लगेंगे और आप ज़्यादा से ज़्यादा आप डब्बे में भर के रख सकते हैं और हर रोज़ एक laddu खाइए तो सारे दर्द वगैरह, हड्डियों के दर्द में भी बहुत gond ke laddu फ़ायदा करते हैं। तो आप ज़रूर gond ke laddu बनाइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.